दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं नगर पालिका अधिकारी को आवेदन पत्र, जो बोर्ड परीक्षाओं में और लोकल परीक्षाओं में पूछा जाता है पाँच नंबर में। दोस्तों, यदि आज आपको पाँच नंबर कंप्लीट करने हैं तो इस वीडियो को आप पूरा अवश्य देखें और आपको हम सही तरीका भी बताएंगे कि आवेदन पत्र को किस तरह से लिखा जाता है। यदि नगर पालिका को आप कोई भी आवेदन पत्र लिखेंगे तो किस तरह से आपको लिखना है, कौन-कौन सी बातों का आपको विशेष ध्यान रखना है, तो सारा हम आपको लास्ट में बताने वाले हैं कि आपको कौन सी बातों का विशेष ध्यान रखना है। तो मैं आपका दोस्त हरिओम यादव, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज पढ़ने वाले हैं हम नगर पालिका अधिकारी को आवेदन पत्र। आपके मोहल्ले में गंदगी होने के कारण उसे आपको क्या करवाना है, सफाई करवाना है। उसकी आपको क्या करवाना है, सफाई करवाना है। उसके लिए नगर पालिका अधिकारी को आपको क्या लिखना पड़ेगा, एक आवेदन पत्र लिखना पड़ेगा। तो वही आज इसमें हम बात करेंगे साथियों। ये पाँच नंबर में पूछा जाता है तो आपको ये लिखना आना चाहिए। चलिए तो देखते हैं हम किस तरह से लिखेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे दोस्तों, आप सेवा में लिखेंगे। दोस्तों यदि आपको सेवा में लिखने में कोई दिक्कत आती है तो आप यहाँ पर प्रति भी लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, प्रति, प्रति भी लिख सकते हैं। ओके, प्रति कैसे लिखते हैं, ऐसे ऐसे प्रति भी आप लिख सकते हैं, है ना। सेवा में भी लिख सकते हैं, दोनों में से कुछ भी आप लिख सकते हैं। देखिए क्या लिखेंगे, श्रीमान मुख्य नगर पालिका अधिकारी महोदय, biaora मध्य प्रदेश। यहाँ पर क्या आएगा, पूर्ण विराम आएगा। आपको विशेष ध्यान रखना है क्या कि सेवा के पीछे आपको क्या लगाना है, अल्प विराम लगाना है, जिसके बाद में आपका महोदय आएगा, महोदय के पीछे भी आपको अल्प विराम लगाना है। उसके बाद में biaora मध्य प्रदेश और यहाँ पर आपको पूर्ण विराम लगाना है। दोस्तों इस बात का आप विशेष ध्यान रखें, आपको बिल्कुल ऐसी की ऐसी लिखना है। यदि आप ऐसा का ऐसा लिख के आएंगे इस आवेदन पत्र को तो आपको पाँच नंबर यहाँ से प्राप्त होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। देखिए विषय क्या है, विषय में आपको लिखना है कि मोहल्ले में व्याप्त गंदगी को दूर करवाने हेतु प्रार्थना पत्र। आपके मोहल्ले में क्या है, गंदगी हो रही है, उसे दूर करवाने हेतु आप क्या लिख रहे हैं, प्रार्थना पत्र लिख रहे हैं। यहाँ पर क्या लगाएंगे आप, पूर्ण विराम लगाएंगे। विशेष ध्यान रखें आप पूर्ण विराम का, यहाँ पर आपको पूर्ण विराम लगाना है। जिसके बाद में आपको कोई लाइन नहीं छोड़ना है। उसके बाद लिखना है आपको महोदय, महोदय लिखना है। महोदय के बाद आपको अल्प विराम लगाना है, जैसे कि हमने ये यहाँ पर लगाया है, यहाँ पर आपको अल्प विराम लगाना है। दोस्तों इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। जिसके बाद में आपको लिखना है महोदय के साइड से, यहाँ से आपको लिखना है उपर्युक्त विषय में विनम्र निवेदन है कि हमारे मोहल्ले में बहुत गंदगी व कूड़ा करकट व्याप्त है, उनकी नियमित रूप से सफाई भी नहीं होती है। परिणाम स्वरूप मच्छर मक्खियाँ पनप रही है, जो अनेक प्रकार के रोगों का कारण है। साथियों, गंदगी होने के कारण क्या हो रहा है? मच्छर और मक्खियाँ पनप रही है, जिससे क्या होता है? अनेक प्रकार के रोग उत्पन्न होते हैं। आगे देखिए, अतः अब यहाँ से हम क्या करेंगे? पैराग्राफ चेंज करेंगे। यहाँ क्या लिखेंगे? अतः श्रीमान जी से निवेदन है कि कृपया biaora में स्थित हमारे मोहल्ले की सफाई व्यवस्था करवाने का कष्ट करें। देखिए, ये हमारा यहाँ से ये पैराग्राफ भी कंप्लीट हो जाता है। यहाँ पर हमने उनसे क्या की है? प्रार्थना की है। जिसके बाद में आपको क्या लिखना है दोस्तों? धन्यवाद लिखना है। धन्यवाद के पीछे आपको विस्मयादिबोधक चिन्ह का प्रयोग करना है। ये चिन्ह आपका कौन सा होता है? विस्मयादिबोधक चिन्ह होता है। तो धन्यवाद के पीछे आपको ये वाला चिन्ह लगाना है। आपको ध्यान रखना है इस बात का विशेष। साथियों, आगे देखिए, दिनांक आपको कैसे लिखना है। दिनांक में आपको लिखना है ऐसे, इसी स्थिति में आपको लिखना है, पूरा ऐसा का ऐसा ही आपको लिखना है। जिसके बाद में दोस्तों प्रार्थी लिखना है। क्या लिखना है? प्रार्थी लिखना है। प्रार्थी की जगह आप बहुदिया भी लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं? बहुदिया। यदि आप प्रार्थी नहीं लिखते हैं तो आप बहुदिया भी लिख सकते हैं। उसमें क्या आएगा आपका? देखिए, समस्त निवासी गण, प्रार्थी में आप क्या लिखेंगे? समस्त निवासी गण biaora। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है दोस्तों। यहाँ पर आपका आज्ञाकारी शिष्य आपको नहीं लिखना है, इस बात का आप विशेष ध्यान रखें। मैंने आपको बताया था, बहुत ही महत्वपूर्ण बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ, उस बात को आप विशेष ध्यान रखें। यदि आप उसमें से किसी प्रकार की कोई गलती करते हैं तो यहाँ से आपके नंबर कट सकते हैं, एक नंबर दो नंबर आपके कट सकते हैं। तो इस बात का आप विशेष ध्यान रखें। अभी मैं बताने वाला हूं दोस्तों, यहाँ पर प्रार्थी की जगह आपको आपका आज्ञाकारी शिष्य नहीं लिखना है और किसी कक्षा का नाम नहीं लिखना है और ना ही आपको किसी छात्र का नाम लिखना है, ना आपका नाम लिखना है। यहाँ पर क्या लिखना है? समस्त निवासी गण। और साथियों, हमने देखिए यहाँ पर अलग-अलग कलरों का प्रयोग किया है। दोस्तों, ये हमने आपको समझाने के लिए अलग-अलग कलर का प्रयोग किया है। हाईलाइट करने के लिए हमने तरह-तरह के रंग का उपयोग किया है। आपको आपकी बोर्ड परीक्षा में जब आप परीक्षा देंगे हैं तो आपको अलग-अलग कलर का प्रयोग नहीं करना है, सिर्फ आपको एक ही कलर में लिखना है।
इस वाले कलर में आपको लिखना है, ठीक है। आप अलग-अलग कलर का प्रयोग नहीं करेंगे, इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। और साथियों, आपको आवेदन पत्र लिखते समय किसी भी शब्द को आप अंडरलाइन नहीं करेंगे। जैसे कि यहाँ पर विषय है, इसको अंडरलाइन नहीं करना है, महोदय है, इसको अंडरलाइन नहीं करना है, किसी भी शब्द को आपको अंडरलाइन नहीं करना है, है ना। और जिसके बाद में आप कोई भी अंग्रेजी शब्द है उनका प्रयोग भी नहीं करेंगे, इसका आप विशेष ध्यान रखें। कोई भी अंग्रेजी शब्द का प्रयोग आवेदन पत्र में नहीं करेंगे, क्योंकि हम हिंदी में इसको कर रहे हैं, ठीक है। तो ये आज की कुछ महत्वपूर्ण बातें थी जो मैंने आपको बताई है, जो आपको काफ़ी मदद करेगी परीक्षा में लिखने के लिए। साथियों, यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने सभी दोस्तों को आप शेयर भी कर सकते हैं। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें अगले वीडियो को सबसे पहले प्राप्त करने के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। साथ ही जितने भी दोस्त अभी वीडियो को देख रहे हैं, यदि आपने हमारे पुराने वीडियोस को नहीं देखा है तो उसकी लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप उसको खोलकर आप प्लेलिस्ट में पहुंच जाएंगे और उन वीडियोस को भी आप ज़रूर देखें और अच्छे से उन आवेदन पत्रों को भी आप याद करें। जय हिंद, जय भारत।